हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे chicken Afghani kofta. बहुत ही मज़ेदार और डिलीशियस बनेंगे। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा chicken Afghani kofta. हमने यहाँ पर 700 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। इसको हमने धोकर अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है और एक छलनी की मदद से इसका सारा पानी निकाल लिया है हमने। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर तीन ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। इसका हमने जो बीच वाला भाग है वो निकाल लिया है, कॉर्नर हटा दिए हैं इसके। हमें इसको चिकन में मिक्स करके पीस लेना है, यानी कीमा तैयार कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने ब्रेड को चिकन में मिक्स कर दिया है और इसका हम कीमा तैयार कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा कीमा बहुत ही अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। हमने यहाँ पर फ्रेंड्स छः मिर्च को, छः हरी वाली मिर्च को इस तरह से चॉप कर कर रख लिया था, वो ऐड कर दी है। और यहाँ पर हमने हरा धनिया काट लिया था, बारीक हरा धनिया हमने यहाँ काट लिया था। आधा हम यहाँ ऐड करेंगे, आधा हम बाद में ऐड करेंगे गार्निश करने के लिए। नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है फ्रेंड्स। और हमने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून हमने यहाँ dakhni mirch powder लिया है, वो ऐड कर दिया है। हाफ़ टी स्पून हम यहाँ पर ज़ीरा ऐड करना है। आप चाहे तो ज़ीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। ज़ीरा ऐड कर दिया है और 1 टीस्पून हम यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। देखिए फ्रेंड्स, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। हम इसको अच्छी तरह से कीमे में मिक्स कर लेते हैं सारे सामान को, जिससे सारे मसाले हमारे कीमे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। देखिए फ्रेंड्स, हमें इसी तरह से हाथ की मदद से हमें इसको मिक्स कर लेना है कीमे को अच्छी तरह से, जिससे सारा मसाला हमारे कीमे में बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और बहुत अच्छा टेक्सचर बनकर आएगा कि कोफ्ते का। फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरह से सारा मिक्स कर लेना है। मिक्स कर लिया है हमने यहाँ पर सारा। अब हम इसके कोफ्ते तैयार कर लेते हैं। हमें यहाँ पर कोफ्ते तैयार कर लेते हैं। कीमा हमारा बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसका कोफ्ते तैयार कर लेते हैं। हमने यहाँ पर फ्रेंड्स हाथों पर ऑयल लगा लेना है और हम इसके कोफ्तों का साइज़ बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर कोफ्ते का आकार बना लेने हैं। साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इसी तरह से हमें सारे कोफ्ते बना लेने हैं फ्रेंड्स। देखिए बहुत ही अच्छी तरह से हमारा कोफ्ता बनकर तैयार हुआ है। हाथों पर ऑयल लगाना ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर सारे कोफ्ते अपने बनाकर तैयार कर लिए हैं। साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कोफ्ते का। अब हम इनको फ्राई करना है कोफ्ते को। यहाँ पर फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है। इसमें हमने थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल ऐड किया है, क्योंकि हमें यहाँ कोफ्ते फ्राई करने हैं। देखिए फ्रेंड्स, ऑयल हमारा हल्का गर्म हो गया है। अब हम इसमें कोफ्ते ऐड कर देंगे। सारे कोफ्ते हमें यहाँ ऐड कर देने हैं और इसको हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर सारे कोफ्ते ऐड कर दिए हैं।
एक साइड से फ्रेंड्स देखिए हमारा कलर आ गया है, इसको हम पलट देते हैं कोफ्ते को। अच्छी तरह से हमें सारे कोफ्ते पलट देने हैं। देखिए फ्रेंड्स, सारे कोफ्तों को हमें पलट देना है और अच्छी तरह से हमें इनको फ्राई करना है। ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना क्योंकि हमें ग्रेवी में कोफ्ते बनाने हैं, सिर्फ हमें कलर ही चाहिए इन गैस का फ्लेम फ्रेंड्स आप बिल्कुल मीडियम रखना है हमें। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से हमने सारे कोफ्ते पलट दिए हैं। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर सारे कोफ्ते में हमारा कलर बहुत ही अच्छी तरह से आ गया है, फ्राई हो गए हमारे सारे कोफ्ते। अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सारे कोफ्ते में बाहर निकाल लेने हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया है कोफ्ते पर। देखिए फ्रेंड्स, सारे कोफ्ते हमारे बनकर तैयार हो गए हैं, फ्राई हो गए हैं। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में बटर, अमूल के बटर की एक टिक्की ऐड की है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमने तीन बड़े साइज़ के हमने यहाँ पर प्याज लिए हैं। इसको हमने रफली चॉप कर कर रख लिया था क्योंकि हमें इसको ग्रेवी के लिए तैयार कर लेना है। दस से बारह काजू लेंगे फ्रेंड्स हम यहाँ पर, और छः हरी मिर्च और चार से पाँच लहसुन की कली ली हैं, वो ऐड कर दी हैं। और हमें यहाँ पर तीन से चार मिनट तक पकाना है इसको, जिससे हमारी प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए, काजू प्याज और ग्रेवी हमारी बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, चार से पाँच मिनट हो गए हैं, बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है हमारे यहाँ प्याज। हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। यहाँ पर हमने फ्रेंड्स टू टेबल स्पून हमने यहाँ पर खरबूजे की गिरी ली है, वो ऐड कर दी है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और हम इसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर जिस ऑयल से हमने यहाँ कोफ्ते फ्राई किए थे, हमने वही ऑयल लिया है। ऑयल को हमने छान लिया था, वो ऐड कर दिया है। चार यहाँ पर हमने हरी इलायची ली है और तीन तेज़ पत्ता लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा ब्राउन हो गए हैं। अब हमने जो ग्रेवी बनाकर रखी थी वो ऐड कर देनी है ग्रेवी इसमें। देखिए फ्रेंड्स, हमने ग्रेवी ऐड कर दी है। जो बैटर हमारा बर्तन पर लगा रह गया था वो हमने सभी साफ़ कर लिया है और हम ग्रेवी को दो से तीन मिनट तक पकाना है, फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे दो से तीन मिनट हो गए हैं बनते हुए। अब हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। वन टीस्पून हमने यहाँ पर chicken masala ऐड किया है फ्रेंड्स। वन टीस्पून हम यहाँ पर garam masala ऐड करेंगे। अच्छी तरह से इसको चलाएँगे, ग्रेवी मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक पकाएँगे हम मसाले में। देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया है इसमें। वन टीस्पून फ्रेंड्स हम इसमें यहाँ पर dakhni mirch powder ऐड करना है। dakhni mirch powder ऐड कर दिया है। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर dakhni mirch powder ऐड कर दिया, इसको मिक्स कर देना है। और नमक फ्रेंड्स हम यहाँ पर टेस्ट का अकॉर्डिंग रखना है। अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक हमें यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखना है।
नमक ऐड कर दिया हमने यहाँ पर। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरह से ग्रेवी बनकर तैयार होगी। ग्रेवी को हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर पकाना है, क्योंकि ग्रेवी जितनी देर बनेगी उतनी मज़ेदार हमारी ग्रेवी बनकर तैयार होगी फ्रेंड्स। देखिए, बहुत ही अच्छी तरह से ग्रेवी बन रही है हमारी। यहाँ पर हमने 100 ग्राम दही ली है। दही को हमने यहाँ फेंट लिया था, ताज़ा दही है, और हमने वो ऐड कर दिया है। दही को फेंटना ज़रूरी है, इससे दही हमारी क्रीम की तरह हो जाती है और लम्स बिल्कुल भी नहीं रहता दही में। अच्छी तरह से इसको पकाएंगे और हम ग्रेवी को जब तक बनाएंगे जब तक ऑयल हमारा सेपरेट ना होने लगे। देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी हमारी लगभग बनकर तैयार है, ऑयल सेपरेट होने लगा है। यहाँ पर हमने टू टेबल स्पून क्रीम ली है, अमूल क्रीम, वो ऐड कर देनी है। आप चाहे तो घर की ताज़ा क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, दूध के ऊपर हुई जमी हुई मलाई जो होती है वो ऐड कर सकते हैं आप इसमें। देखिए फ्रेंड्स, हमने क्रीम ऐड कर दी है और चलाएंगे इसको हम अच्छी तरह से। दो से तीन मिनट हम ग्रेवी में क्रीम को पकाएंगे, जिससे क्रीम हमारी अच्छी तरह से ग्रेवी में मिक्स हो जाए और टेक्सचर बहुत अच्छा आता है क्रीम से। देखिए फ्रेंड्स, वन टीस्पून हमने यहाँ पर कस्तूरी मेथी ली है, वो ऐड कर दी है। कस्तूरी मेथी से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी ग्रेवी बहुत ही अच्छी तरह से बनकर तैयार है। ग्रेवी जब तक हमारे फटी नहीं, जब तक हमें ग्रेवी को पकाना है। बहुत ही अच्छी तरह से हमारी ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें कोफ्ते ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे यहाँ कोफ्ते ऐड कर दिए हैं। अच्छी तरह से इसको ग्रेवी में हम मिक्स करेंगे कोफ्तों को। हमें अच्छी तरह से कोफ्तों को हमने यहाँ पर मिक्स कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, सारे कोफ्ते हमारे ग्रेवी में मिक्स हो गए हैं। अब हमने यहाँ पर हाफ मग लेना है मिल्क। मिल्क ऐड कर देंगे हम यहाँ पर हाफ मग। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर हाफ मग मिल्क लिया है, वो ऐड कर देना है और दो से चार मिनट हमें पकाना है इनको कोफ्ते को, जिससे हमारे कोफ्ता अच्छी तरह से पक जाए ग्रेवी में। मिला देंगे अच्छी तरह से इनको। गैस का फ्लेम फ्रेंड्स हमें मीडियम रखना है, मीडियम फ्लेम पर ही बनाना है। बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त कोफ्ते बनकर तैयार होंगे हमारे। देखिए फ्रेंड्स, हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। हमने यहाँ पर जो हरा धनिया बचा कर रखा था वो ऐड कर देना है गार्निश करने के लिए। और बहुत ही मज़ेदार और डिलीशियस हमारे अफ़गानी कोफ्ता बनकर तैयार हुए फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह चला देते हैं इसको और बहुत ही मज़ेदार हमारे डिलीशियस कोफ्ते बनकर तैयार हुए हैं। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक बार आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स, एक बार आप चैनल को हमारे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। फ्रेंड्स, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ Shibu kitchen को फॉलो कीजिए। और एक बार आप chicken Afghani malai kofta बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। ये बहुत ही ज़बरदस्त और यम्मी होते हैं और बहुत आसानी से बन भी जाते हैं। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनकर तैयार होंगे chicken Afghani kofta.